Hey guys welcome back to my channel. तो आज मैं वीडियो शेयर कर रही हूँ रिपोर्टिंग का, स्नेक प्लांट की रिपोर्टिंग का। तो अभी बहुत ही अच्छा टाइम है रिपोर्टिंग का। तो काफ़ी दिनों से मैं सोच रही थी इसे रिपोर्टिंग करने, क्योंकि बहुत ही छोटे से पॉट में लगा हुआ है। तो आज इसी का वीडियो शेयर कर रही हूँ और वीडियो अच्छा लगे तो आप भी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो चलिए पहले इसके स्टोन निकाल देती हूँ, उसके बाद में दिखाती हूँ। तो ये देखिए छोटे से पॉट में लगा हुआ है और इसके रूट्स देखिए आपको दिख रहे होंगे। तो मतलब बिल्कुल रूट्स बहुत ज़्यादा हो गया है, फिर बिल्कुल मिट्टी के ऊपर आ गया है, बिल्कुल रूट्स बाउंड हो गया है। तो इस वजह से इसे मुझे मतलब रिपोर्ट करना है। उसके लिए मैंने ये पॉट लिया है प्लास्टिक का। आपके पास जो भी पॉट हो आप उसमें लगा सकते हो। तो एक्चुअली मैं इसे इंडोर रखती हूँ, तो इसलिए मैं प्लास्टिक का लिया और इसमें मैंने छः सात होल कर दिए हैं। और मैंने ज़्यादा होल इसलिए किए कि ताकि ये मतलब प्लास्टिक का पॉट है, पानी बिल्कुल भी नहीं रुकना चाहिए, नहीं तो फिर हमारा जो प्लांट है वो ख़राब हो जाता है। तो इस वजह से मैंने, और आप चाहे तो इसकी जगह सेरेमिक का या फिर टेराकोटा जो भी हो आपके पास पॉट, आप उसमें लगा सकते हो इंडोर रखने के लिए। मतलब ये बहुत ही अच्छा प्लांट है इंडोर, मतलब हमें ऑक्सीजन भी प्रोवाइड करता है। तो चलिए उसके बाद मैं दिखाती हूँ कि मैं जो इसे लगाऊँगी किस तरह की मिट्टी मैंने इसके लिए ली है। तो उसके लिए मैंने लिया है कोकोपीट, नॉर्मल जो सैंड मतलब सॉइल होता है वो लिया है, और ये कंपोस्ट लिया है और थोड़ा सैंड लिया है। तो मैं बस इन्हीं के मिक्सचर में लगाऊँगी। मैंने पहले भी जो मैंने प्लांट लगा हुआ मैंने ऐसा ही मिक्सचर में लगाया था, तो बहुत ही अच्छी ग्रोथ हुई है। प्लांट बिल्कुल अभी तक हेल्दी है। तो इस तरह का ही मिक्सचर ले तो बहुत ही अच्छे से प्लांट चलेगा। मैंने इसमें थोड़ा कोकोपीट ज़्यादा लिया है ताकि प्लांट जो है मतलब हम मतलब इंडोर रखते हैं तो मतलब हल्की रहनी चाहिए मिट्टी उसकी, मतलब मतलब गमले जो है बिल्कुल हल्के होने चाहिए, मिट्टी से बिल्कुल भारी नहीं होना चाहिए। तो इस वजह से मैंने उसमें कोकोपीट थोड़ा ज़्यादा लिया है और सैंड इसलिए लिया है ताकि सैंड से जो है पानी बिल्कुल भी नहीं रुके। और indoor plant है, अगर पानी उसमें बिल्कुल रुकेगा तो फिर हमारा जो मतलब प्लांट है ख़राब भी हो जाता है बहुत बार। तो तो इसलिए मैंने ये मतलब ये सब लिया है। तो ये देखिए अब मैं इसे इससे निकाल दूँगी। आपको देखिए इसमें रूट से दिख रहा होगा बिल्कुल इतना सारा मतलब बिल्कुल बाउंड हो गया है रूट से, मिट्टी तो दिख ही नहीं रही है। <laughs> तो, तो ये देखिए बिल्कुल रूट बाउंड हो गया। तभी इसे बहुत ही ज़रूरी है रिपोर्ट करना, काफ़ी दिनों से मैं सोच रही थी। तो मैंने इसमें बस एक प्लांट लगाया था और ये देखिए इसमें चार पांच प्लांट तो बन ही गया है, कई सारा प्लांट्स है। तो काफ़ी दिनों से इसमें न्यू मतलब प्लांट नहीं बन पा रहा था, एक्चुअली इसमें जगह ही नहीं है, मतलब रूट, रूट्स जो है बिल्कुल बाउंड हो गया है। तो अगर आप चाहे तो मतलब उस प्लांट मतलब प्लांट को अलग भी करके लगा सकते हो। तो अभी मैंने इसमें पहले मिट्टी डाल दिया है पॉट में, आधा मिट्टी डाल दे उसके बाद उसे रखना है। तो जैसे कि मैंने मैं बोल रही थी आपको, जैसे कि उसमें बहुत सारे प्लांट हैं, तो आप चाहे तो उसको आप अलग करके तो मतलब अलग पॉट में भी लगा सकते हो जो छोटे छोटे प्लांट है इसमें। फिर देखिए जब मैं इसकी मिट्टी नीचे से निकाल रही थी हल्का सा तो फिर दो तीन प्लांट <laughs> उससे अलग हो गया है। तो आप चाहे तो सबको एक ही प्लांट में मतलब एक ही पॉट में लगा सकते हो। अगर आप नहीं लगाना चाहते हो तो फिर आप मतलब ज़्यादा प्लांट बनाना चाहते हो तो आप ऐसे अलग अलग पॉट में लगा सकते हो छोटे छोटे पॉट में तो काफ़ी सुंदर भी लगता है। तो ये देखिए मेरे ये तीन प्लांट अलग हो गया है मिट्टी निकालने की वजह से। तो अभी मेरा मन करेगा तो मैं उसमें ही डाल दूँगी, क्योंकि एक साथ पूरा पॉट जो है भरा रहता है तो वो भी सुंदर लगता है देखने में। तो मेरा एक और पॉट है जो कि बिल्कुल भर चुका है तो मैं उसे आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊँगी कभी। और अभी भी मैं उसमें बड़ा वाला जो है एक दो उसमें रख दूँगी साथ में ही, और छोटा वाला जो है मैं उसे अलग रख दूँगी, उसे मतलब छोटे से पॉट में लगाने के लिए। छोटा सा प्लांट अगर छोटे से पॉट में हो तो ज़्यादा सुंदर लगता है तो इसलिए मैंने छोटा सा रख दिया है। और बाकी जो भी प्लांट है उसमें मैं इसमें ही डाल दूँगी। और जो साइड साइड से जो जगह है उसको मतलब अच्छे से मिट्टी डाल दे। और अभी जो हमने प्लांट लगाया है तो इसलिए मिट्टी आप जब भी डालें थोड़ा सा प्रेस करके डालें, हल्का सा दबा दे, ताकि जो मतलब अगर हम पानी डालें उसमें तो पानी की वजह से फिर क्या होता है बहुत बार दिखने लग जाती है, मिट्टी अंदर चले जाती है। तो इस वजह से हल्का सा प्रेस कर दे, उसके बाद मिट्टी उसमें अच्छे से डाल दे। तो ये हमारा प्लांट बिल्कुल देखिए रेडी हो गया। जो एक्स्ट्रा निकल गए थे मैंने उसको भी डाल दिया वापस। तो अब हम इसमें डालेंगे पानी। और जब भी आप प्लांट रिपोर्ट करते हो तो पानी फर्स्ट टाइम अच्छे से डालें ताकि मिट्टी अच्छे से मतलब भीग जाए बिल्कुल नीचे तक। तो ये देखिए हमारा प्लांट रेडी है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दे। फिर मिलूँगी आपके साथ एक नए और अच्छे वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।